आपने Option Trading में कितना लूज़ किया, क्यों किया, कारण क्या था?
मैं आपको बताता हूँ, देखिए मैंने लगातार Option Trading में पैसा बनाया और बहुत बढ़िया मेथड है मेरा और उसके बेसिस पे इक्विटी में तो अच्छा पैसा बनता ही है, लेकिन अब Option Trading में अब इतना कॉन्फिडेंस हर बार लगातार पैसा बन रहा है।
ओके। हम्म।
अच्छा, कई बार क्या होता है कि ना Option Trading इस तरीके से और रिस्की हो जाती है कि उसका टारगेट आता है, अच्छा खासा भागती है, उस जगह पे आप बुक नहीं कर पाते हो कई बार, क्योंकि आप उतना पिन पॉइंट बैठे नहीं हो उस चीज़ को देखने के लिए। इक्विटी में आप कर लोगे, वो इतना ज़्यादा फ्लक्चुएट नहीं करती। तो वहाँ पर जब बुक नहीं कर पाए, मतलब ऐसा लॉस जो मतलब था प्रॉफिट लॉस में कन्वर्ट हो गया, उस चीज़ को मतलब कितना दर्द होगा आप सोचो कि आप कर सकते थे लेकिन आपको वो नुकसान में दे करके चला गया।
हम्म। हम्म।
तो वो चीज़ मेरे को लगता है कि यार अब इतना आप कमा रहे हो, आप हर महीने कमा रहे हो, उसके बाद में एक महीना ऐसा आ रहा है जो आपको डुबा करके चला जा रहा है।
हम्म।
तो यार अब अगर मेरे साथ हो सकता है, और मैं बताता हूँ स्पेसिफिकली गलती क्या थी।
हम्म।
मैंने पहला तो पर स्टॉक का अमाउंट बढ़ा दिया, दूसरा मैंने तेरह स्टॉक खरीद लिए, तेरह स्टॉकों के अलग अलग ऑप्शन खरीद लिए।
हम्म। हम्म।
अब मैं हमेशा मैंने देखा जहाँ पे मैं प्रॉफिट करता मैं तीन चार ऑप्शन में काम करता था हद से हद, तो चार्ट ट्रैक करना बड़ा आसान था।
हम्म।
अब ये तेरह चार्टों में क्या हुआ कि मैं उनका चार्ट ही नहीं ट्रैक कर पा रहा हूँ, देख ही नहीं पा रहा हूँ।
हम्म।
तो ये चीज़ अगर मेरे साथ हो सकती तो यार किसी के साथ भी हो सकती है। और Option Trading आप सोचिए ना कि अगर इक्विटी ट्रेडिंग बाइक मतलब साइकिल ड्राइविंग है, मतलब बाईसाइकिल जो होती है वो ड्राइविंग है, Option Trading मतलब हायाबूसा आप देख लो, धूम वाली जो बाइक होती है वो ड्राइविंग है। मतलब उस स्पीड में चलना है, उस कंसंट्रेशन के साथ में कि गड्ढा भी बचाना है, अगल बगल वाले को भी बचाना और स्पीड में बचना है। तो अब मैं यही कहूँगा कि यार हम जॉब और बिजनेस कर रहे हैं, हमें उसे उसे उस टाइम को यूटिलाइज़ करना है। उस टाइम को अगर हम यूटिलाइज़ करने के साथ में ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो हमारी ट्रेडिंग सेफ होनी चाहिए। तो पहले इक्विटी में पहले प्रॉफिट कर लो आप, पहले इक्विटी में अगर आप पैसा बना लोगे फिर आप ऑप्शन में बनाओ।
ओवरऑल कितना लूज़ किया वैसे आपने Option Trading में? जब आपका आपने कहा कि बहुत पैसा आपने बनाया, फिर उसके बाद एक साथ ही लूज़ कर दिया।
मेरे को लग रहा है वो रहा होगा लमसम फिफ्टी टू सिक्सटी लैक्स के बीच में।
तो 50 से 60 लाख रुपए उन्होंने लूज़ किया जिनके पास 17 साल का एक्सपीरियंस था। तो ओवरऑल बात ये कि फंडामेंटल आपके वैसे बहुत क्लियर होने चाहिए। अगर आप ये सोचते हो कि भैया मैंने तो सब कुछ सीख लिया है, तो देखो 17-17 साल का एक्सपीरियंस भी कभी कभार फेल हो।